हेलो एवरीवन यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे। तो अभी मॉर्निंग का टाइम है और निमिषा यहाँ पे देखिए, आज तो बिना बोले ही मेरे पानी दे रही है पौधों में और सारे पौधों को उन्होंने पानी लगा दिया है अच्छे से। और अभी मॉर्निंग का टाइम है तो सभी लोग अपने अपने काम पे जा रहे हैं, आप देख रहे होंगे। और सूरज देवता भी निकल कर आ चुके हैं। तो मैं सोच रही थी कैमरे में ले लूँगी, लेकिन वो यहाँ से आ नहीं रहे थे, दिख नहीं रहे थे, सॉरी। तो यहाँ पे सारे में धूप आ चुकी है और ये मिट्टी रात को हम लोग चुरा कर लेकर आए हैं <laughs> क्योंकि आ, सामने सड़क बन रही है नहीं तो वहाँ पे खुदाई चल रही है ना, इसलिए मैं वहाँ से लेकर आई थी। और अभी मैं बन, बना रही हूँ यहाँ पे आ, कल्पना के लिए पकौड़ी, because उसका फास्ट है आज, तो सातवां व्रत है आज और हमारे यहाँ पर अष्टमी पूजी जाती है। तो आज कल्पना का पूरा दिन फास्ट रहेगा, तो उसको मैं यहाँ पे लंच में भी पकौड़ी बनाकर दे दूंगी कुटू के आटे की, और अपने लिए भी बनाऊंगी, बच्चों बच्चों के लिए भी। तो आज बहुत ज़्यादा खाना मैंने नहीं बनाया है, कुछ भी स्पेशल नहीं बनाया है, और जो भी स्पेशल बनाया है वो बनाई है आज ताहिरी। जी हाँ, बहुत टाइम के बाद आज मेरे घर में ताहिरी बन रही है। और अब सर्दी आ रही है तो सर्दियों में ज़्यादातर हम लोगों के यहाँ पे पीली खिचड़ी और सफ़ेद वाली खिचड़ी, चटनी, मूली और दही ये सब आता है। और हम लोग ज़्यादातर साग भुज्जी वगैरह खाते हैं, हरी सब्जियां। और अब सर्दियों के सीज़न में तो सब्जियां बहुत बहुत अच्छी मिलती हैं, तो ताज़ा ताज़ा सब्जियां मिलती हैं। और अभी मैं यहाँ पे ताहिरी बना रही हूँ और हस्बैंड भी आ चुके हैं घर पे तो खाना खाने के लिए। तो मैंने सोचा जल्दी जल्दी तो आज ताहिरी बनाऊंगी। और मेरा काफ़ी टाइम से मन था, कई दिन से मैं सोच रही थी कुछ हल्का फुल्का कुछ खिचड़ी टाइप में बनाकर खाऊं घर पे, क्योंकि कई दिन से सब्जी रोटी चावल सब कुछ चल रहा है, लेकिन कुछ हल्का फुल्का भी कभी कभी हो जाना चाहिए। तो आज मैंने भी आ, कुछ नहीं खाया है, सुबह से मैं अभी भूखी हूँ। और सुबह बच्चों को तो थोड़ी सी मैंने पकौड़ियाँ बनाकर दे दी थी स्कूल के लिए भी।
छोटी बेटी का फास्ट रहेगा और बड़ी बेटी आकर खाएगी खाना, तो उसके लिए भी मैं एक्स्ट्रा बनाऊंगी। तो आज बहुत ज़्यादा मुझे खिचड़ी नहीं बनानी है because मुझे भी चावल बहुत कम खाने पसंद है, चावल मैं बहुत ज़्यादा पसंद नहीं करती हूँ खाना, लेकिन हस्बैंड को खिचड़ी और ये ताहिरी वगैरह बहुत ज़्यादा पसंद है, और वो भी ग्रीन चटनी के साथ, यानी धनिए की चटनी के साथ, और साथ में मूली हो तो वाह क्या मज़ा ही आ जाता है ना। और दही लेने के लिए अभी हस्बैंड गए हैं मार्केट में, लेकिन मूली लेने मैं ही जाऊँगी। उनसे मैं कोई भी सब्ज़ी मंगवाती नहीं हूँ because जब भी लेकर आते हैं थोड़ी बहुत गलत ही तरीके की सब्ज़ी लेकर आएंगे, उनसे लेनी नहीं आती है। अभी सीज़न आने वाला है हरी सब्जियों का, तभी उनसे सब्जियां मंगाया करूंगी, तभी लेकर आएंगे अच्छी। लेकिन अभी मार्केट में कहीं मूली थोड़ी अच्छी मिलती है, कहीं अभी ख़राब मिलती है, बहुत अच्छी हरी सब्ज़ी अभी नहीं मिलती है। तो अभी मेरी खिचड़ी यहाँ पे बनके तैयार हो गई है और ये देखिए तड़का मैंने लगा दिया है अच्छे से, बस दो सीटी में बनके तैयार हो जाती है। और मैं कुकर में ज़्यादातर बनाती हूँ इसलिए क्योंकि बहुत जल्दी बन जाती है। तो हस्बैंड अभी ऑफिस से घर पे आए हैं लंच में, तो उनसे मैं थोड़ा सा काम भी करवाऊंगी अभी घर पे। और त्यौहार आ रहे हैं बहुत सारे, बहुत सारी तैयारियाँ भी करनी होंगी और मुझे तो सब कुछ देखना पड़ेगा। अभी अंदर के जो कमरे के पर्दे वगैरह हैं वो भी धोने बाकी हैं, अभी मुझे बहुत सारा काम है। किचन का पूरा जो भी सेटअप है करना था मुझे, वो सारा कर लिया है मैंने। और अभी खाना खाने के बाद मुझे वीडियो एडिटिंग भी करनी है, बहुत सारा काम हो जाता है। तो लीजिए फ्रेंड, मेरी आज की लंच थाली बनके तैयार है, दही और हरी चटनी के साथ है ताहिरी। तो किस किस को पसंद है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Bye bye.